राधे राधे जी, जय माता दी। PAVITRA VACHAN यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं कात्यायनी। इन नवरात्रों में हम प्रत्येक दिन दस महाविद्या की कथा प्रस्तुत करते आए हैं। आज अंतिम महाविद्या, दसवीं महाविद्या माँ कमला की कथा प्रस्तुत कर रहे हैं। कथा श्रवण करने से पूर्व हमेशा की तरह जय माता दी, जय माँ कमला लिखकर अवश्य कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर दें। जोर से बोलिए, प्रेम से बोलिए, जय माता दी। लिखिए जय माता दी। श्रीमद् भागवत के आठवें स्कंध के आठवें अध्याय में माँ कमला के उद्भव की विस्तृत कथा आई है। देवताओं एवं असुरों के द्वारा अमृत प्राप्ति के उद्देश्य से किए गए समुद्र मंथन के फल स्वरूप इनका प्रादुर्भाव हुआ था। इन्होंने भगवान विष्णु जी को पति रूप में वरण किया था। महाविद्याओं में वे दसवें स्थान पर परिगणित हैं। भगवती कमला वैष्णवी शक्ति हैं तथा भगवान विष्णु जी की लीला सहचरी हैं, अतः इनकी उपासना जगदाधार शक्ति की उपासना है। ये एक रूप में समस्त भौतिक या प्राकृतिक संपत्ति की अधिष्ठात्री देवी हैं और दूसरे रूप में सच्चिदानंदमयी लक्ष्मी है, जो भगवान विष्णु जी से अभिन्न है। देवता, मानव एवं दानव सभी इनकी कृपा के बिना पंगु हैं, इसलिए आगम और निगम दोनों में इनकी उपासना समान रूप से वर्णित है। सभी देवता, राक्षस, मनुष्य, सिद्ध और गंधर्व इनकी कृपा प्रसाद के लिए लालायित रहते हैं। महाविद्या कमला के ध्यान में बताया गया है कि इनकी कांति सुवर्ण के समान है। हिमालय के सदृश श्वेत वर्ण के चार हाथी अपने सूंड में चार सुवर्ण कलश लेकर इन्हें स्नान करा रहे हैं। वे अपनी दो भुजाओं में वर एवं अभय मुद्रा तथा दो भुजाओं में दो कमल पुष्प धारण की है। इनके सिर पर सुंदर किरीट तथा तन पर रेशमी परिधान सुशोभित है। वे कमल के सुंदर आसन पर आसीन हैं। समृद्धि की प्रतीक महाविद्या कमला की उपासना स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति तथा नारी पुत्रादि के सौख्य के लिए की जाती है। माँ कमला को लक्ष्मी तथा षोडशी भी कहा जाता है। भार्गवों के द्वारा पूजित होने के कारण इनका एक नाम भार्गवी है। श्री आदि शंकराचार्य जी के द्वारा विरचित कनकधारा स्तोत्र एवं श्री सूक्त का पाठ, कमल गट्टों की माला पर श्री मंत्र का जप, बिल्व पत्र तथा बिल्व फल के हवन से माँ कमला की विशेष कृपा प्राप्त होती है। स्वतंत्र तंत्र में कोलासुर के वध के लिए इनका प्रादुर्भाव होना बताया गया है। वाराही तंत्र के अनुसार प्राचीन काल में ब्रह्मा, विष्णु तथा शिव द्वारा पूजित होने के कारण कमला का एक नाम त्रिपुरा प्रसिद्ध हुआ। कालिका पुराण में कहा गया है कि त्रिपुर शिव की भार्या होने से इन्हें त्रिपुरा कहा गया है। शिव अपनी इच्छा से त्रिधा हो गए। उनका ऊर्ध्व भाग गौरवर्ण चार भुजा वाला चतुर्मुख ब्रह्म रूप कहलाया। मध्य भाग नीलवर्ण एक मुख और चतुर्भुज विष्णु कहलाया तथा अधोभाग स्फटिक वर्ण पंचमुख और चतुर्भुज शिव कहलाया। इन तीनों शरीरों के योग से शिव त्रिपुर और उनकी शक्ति त्रिपुरा कही जाती है। चिंतामणि ग्रह में इनका निवास है। पुरुष सूक्त में श्रीश्च ते लक्ष्मीश्च पत्निया कहकर माँ कमला को परम पुरुष भगवान विष्णु जी की पत्नी बतलाया गया है। अश्व, रथ, हस्ती के साथ उनकी संबंध राजवैभव का सूचक है। भगवती कमला स्वयं कहती हैं कि नित्य निर्दोष परमात्मा नारायण के सब कार्य मैं स्वयं करती हूँ। इन महाविद्या की साधना नदी, तालाब या समुद्र में गिरने वाले जल में आकंठ डूब कर की जाती है। इनकी पूजा करने से व्यक्ति साक्षात कुबेर के समान धनी और विद्यवान होता है। व्यक्ति का यश और व्यापार या प्रभुत्व संसार भर में प्रचारित हो जाता है। माँ कमला का मंत्र कमल गट्टे की माला से दस माला हसाओह जगत प्रसुत्तय स्वाहा मंत्र का जाप कर सकते हैं। इस प्रकार काली से लेकर कमला तक दस महाविद्याएं सृष्टि और व्यष्टि, गति, स्थिति, विस्तार, भरण पोषण, नियंत्रण, जन्म मरण, उन्नति अवनति, बंधन तथा मोक्ष की अवस्थाओं की प्रतीक है। ये अनेक होते हुए भी वस्तुतः परमात्मा की एक ही शक्ति है। भक्तों, यह थी आज की प्रस्तुति। आशा है आपको यह वीडियो अच्छी लगी। जय माता दी, जय माँ कमला लिखकर अवश्य कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इस प्रकार की और आध्यात्मिक वीडियोस पाने के लिए कृपया हमारे YouTube channel PAVITRA VACHAN को सब्सक्राइब कर हमसे बने रहिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय माता दी।